बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मैं बात करूंगा मॉडर्ना vaccine की, जो कि अमेरिका में बनाई जा रही है और उसमें अभी उसके इनिशियल रिजल्ट्स जो हैं वो शेयर किए गए हैं और वो पब्लिश किए गए हैं। New England Journal of Medicine, वो एक बहुत ही प्रेस्टिजियस साइंटिफिक जर्नल है, उसमें उसके इनिशियल रिजल्ट्स पब्लिश हुए हैं, जिसमें उन्होंने 45 पेशेंट्स पे ट्रायल किए और उन 45 पेशेंट में बड़े अच्छे जो है वो रिजल्ट्स हैं। अच्छे रिजल्ट्स इन द सेंस कि मैसेंजर आरएनए बेस्ड जो है vaccine यूज़ की गई, जिससे बहुत ज़्यादा मिकदार में एंटीबॉडीज़ सभी जो लोग थे उनमें पैदा हुई, जो कि बहुत ही खुश आइंद बात है, क्योंकि जो रिस्पांस है इसका जनरेट होना बड़ा ज़रूरी होता है vaccine की सक्सेस के लिए। मैं इससे पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ जो कि इस टाइटल से थी कि अमेरिका में बनने वाली coronavirus की vaccine. मैं फिर इसमें थोड़ी सी वजाहत करता चलूँ कि ये एक ऐसी vaccine है जो कि messenger RNA based vaccine है या आरएनए vaccine हम इसे कहते हैं। आरएनए vaccine जो होती हैं, आम जो ट्रेडिशनल मेथड से बनाई जाती vaccine है या रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू जो vaccine बनाई जाती हैं उससे बहुत मुख्तलिफ होती हैं, क्योंकि इसका प्रोसीजर जो बनाने का होता है वो बहुत सिंपल होता है, जिसमें हम मैसेंजर आरएनए को लेबोरेटरी में ही सिंथेसाइज कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि दूसरी जो vaccine बनाई जाती है वो एक, उसमें एक लंबे ड्यूरेशन के लिए हमें काम करना पड़ता है, लैब में उसे क्लोन करना पड़ता है, अगर हम रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के ज़रिए बनाते हैं उसे एक्सप्रेस करना पड़ता है और उसके बाद हम उसे प्योरीफाई करते हैं। ये एक साइंटिफिक टर्म्स जो है मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। लेकिन जो मैसेंजर आरएनए बेस्ड vaccine होती है इसमें हम आरएनए को सिंथेसाइज करते हैं और इसको हम डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। और इसका और एक बहुत बड़ा एडवांटेज ये है, और फ्यूचर में भी इसका एडवांटेज होगा अगर ये vaccine सक्सेसफुली बनाई गई और यूज़ की गई, तो इसमें यह होता है कि अगर कोई भी वायरस में म्यूटेशन आती है, कोई ऐसी चेंजेस आती हैं, दूसरी vaccine में एक पूरे प्रोसेस को हमें रिपीट करना पड़ता है, लेकिन इसमें हम वही चेंजेस जो है मैसेंजर आरएनए के सीक्वेंस में करके तो बड़ी तेज़ी से vaccine दोबारा से बना सकते हैं। तो फ्यूचर में vaccine बनाना जो है, अगर ये टेक्नोलॉजी सक्सेसफुल होती है तो बहुत आसान हो जाएगा। इससे पहले ये vaccine जो है, आरएनए बेस्ड vaccine जो है, वो एनिमल्स पे इस्तेमाल की जा रही है और उसके रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं और उम्मीद की जा रही है कि जो रिजल्ट्स अभी तक इसके सामने आए हैं उसकी बेसिस पे ये vaccine फ्यूचर में इस्तेमाल की जा सकेगी और ह्यूमंस पे भी इसके सक्सेसफुल रिजल्ट्स आएंगे। अभी इनके जो रिजल्ट्स आए हैं they are really good. अब ये रिक्रूटिंग कर रहे हैं अपनी फेज़ थ्री ट्रायल्स के लिए, इसमें एक बहुत बड़ा नंबर चाहिए होता है, थाउजेंड्स ऑफ पीपल्स पे जो है vaccine को टेस्ट किया जाता है और on the basis of result जो कि अभी इनके हासिल हुए हैं, जो पहले ट्रायल्स किए गए हैं, उम्मीद की जा रही है कि अब जो एज ग्रुप यूज़ किया जाएगा जिसमें बच्चे भी होंगे, बूढ़े भी होंगे, जवान भी होंगे, अगर इनमें बच्चों में और बूढ़ों में भी उसी तरह से रिस्पांस आता है जिस तरह से यंग लोगों में इसका आया है, तो ये vaccine जो है वो लॉन्च कर दी जाएगी। और इसके अलावा दूसरी इसमें सक्सेस की बात ये है कि अगर इसके जो रिजल्ट्स हैं इनकी बेसिस पे जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनको इसके अप्रूवल से पहले भी उनको ये वैक्सीन दी जा सकती है ताकि उनकी ज़िंदगियाँ जो हैं वो बचाई सकें। इसके अलावा अगर आपके जहन में कोई क्वेश्चन हो वैक्सीन के हवाले से या दूसरे जो प्रॉब्लम्स होते हैं, आप हमसे शेयर कर सकते हैं, हम उससे कोशिश करेंगे जितने भी क्वेश्चन हैं उनको आंसर करने की। Thank you very much for watching this video.